नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप जुड़ चुके हैं LIVE BIHAR भारत के साथ। 27 सितंबर को ट्विटर पर सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में रहा hashtag railway group D exam date. 2019 का विज्ञापन है, एक लाख पदों की ये बहाली है और एक करोड़ सत्रह लाख अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया है। ढाई साल बीत चुके हैं पर परीक्षा की तारीख नहीं मिल रही है। देश के लिए ये बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि अब परीक्षा की तारीख के लिए भी आंदोलन करना पड़ता है। ये जो ट्विटर कैंपेन चला ये कितना इफेक्टिव था, इस संबंध में बात करेंगे। हमारे साथ Navin Sir हैं। सर, कैसा लग रहा है ट्विटर कैंपेन आपको और क्या उम्मीदें हैं अब?
कल ट्विटर कैंपेन बहुत अच्छा चला, लगभग 4.2 मिलियन बच्चों ने ट्वीट किया।
हम्म। हम्म।
ये अपने आप में इस बात को दर्शाता है कि स्टूडेंट भी काफ़ी एक्टिव हुए हैं और काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं सरकार से, तभी आंदोलन की ज़रूरत पड़ी।
हम्म।
जैसा कि आपने बताया कि एक करोड़ सत्रह लाख बच्चे फॉर्म भरे हुए हैं और हर चीज़ के लिए यहाँ आंदोलन ही करना पड़ता है। अभी आप देखते हैं कि वैकेंसी के लिए आंदोलन करिए, वैकेंसी आ गई तो एग्ज़ाम दिलाने के लिए आंदोलन कीजिए, एग्ज़ाम दे दिए तो फिर रिजल्ट के लिए आंदोलन, रिजल्ट दे दिया तो फिर फाइनल सिलेक्शन आपका हो गया तो उसके बाद फिर ज्वाइनिंग के लिए आंदोलन। तो मेरे ख्याल से इसमें ये ट्विटर कैंपेन अपने आप में बेहद सफल रहा। एक आ, सरकार तक ज़रूर आपकी बात पहुंच पाई। अभी देखना यह है कि इसका प्रभाव कितना पड़ा।
हम्म।
तो हम जैसा कि आपको पहले भी चर्चा किए थे, तीन चार दिन से हम दिल्ली में ही थे और वहाँ पर मूल रूप से हमारा उद्देश्य था कि इस ट्विटर कैंपेन को और एक गति प्रदान की जा पाए, जिससे कि और मैक्सिमम ट्वीट हो पाए।
हम्म हम्म।
चूँकि मैक्सिमम सब्सक्राइबर वाले बहुत सारे यूट्यूबर या शिक्षाविद दिल्ली में रह करके तैयारी कराते हैं, तो हमको लगा कि उनसे मिलना एक बार उचित रहेगा और आम सहमति बन पाती है तो ये सबके हित में रहेगी। इसी सिलसिले में हम एग्जामपुर वाले विवेक सर से मिले, राकेश यादव करियर व्हील वाले सर उनसे मिले, अभिनय शर्मा सर से बात हुई और भी कई सारे टीचर से मेरी इस बारे में बात हुई और सबने बहुत अच्छा रिस्पांस भी दिया और कई सारे टीचर वीडियो भी बनाए, खान सर से भी बात हुई, खान सर भी वीडियो बनाए और आगे एक एक संभावना जताए कि अभी तो ये कैंपेन चला हमारा, इसका प्रभाव देख लेते हैं, अगर बहुत सफल ये कैंपेन नहीं रहा तो एक बार दो अक्टूबर को पुनः हम लोग प्रयास करेंगे।
हम्म। हम्म।
हालांकि इसके बारे में अभी पूरी तरीके से आम सहमति निकल करके नहीं आई है।
हम्म।
हो सकता है आजकल में मीटिंग हो और उसमें कुछ आगे का रणनीति तय हो। अभी हंड्रेड परसेंट हम इसके बारे में नहीं आपको कंफर्म कर पाएंगे जब तक सारे टीचर से बात नहीं हो पाती है। इसके बाद एक नया चीज़ ये था कि हम रेल मंत्रालय भी गए, वहाँ पर हालांकि हमारी गलती ये रही कि पहले से हमारा वहाँ पर अपॉइंटमेंट नहीं लिया हुआ था, जिसके कारण बड़े अधिकारी से हमारी मुलाकात नहीं हो पाई, रेल मंत्री से मुलाकात हमारी नहीं हो पाई, लेकिन वहाँ और भी संबंधित अधिकारी थी जिनसे हमको मिलने के लिए दिया गया और उन्होंने वहाँ पर हमने अपनी बात को रखी, अपने कैंपेन के बारे में बात रखी।
हम्म।
कल चूँकि उस समय कैंपेन आपका ट्रेंड में था ही, उन लोगों ने भी देखा और जज किया कि अगर आज भारत बंद नहीं रहता तो निश्चित रूप से हमारा ये कैंपेन नंबर वन पर रहती।
हम्म हम्म। हम्म।
तो उन्होंने ये आश्वासन हमें ज़रूर दिया कि इस कैंपेन का प्रभाव चूँकि नीचे से लेकर ऊपर तक जितने अधिकारी होते हैं, संबंधित मंत्री होते हैं, ज़रूर उनके नज़र तक जाती है, उनके कानों तक यह बातें जाती है और हो सकता है कि इससे रिलेटेड कुछ बातें, इसका रिजल्ट परिणाम निकल करके हमारा सामने आए। लेकिन फिर भी हमको संतुष्टि नहीं हुई उनकी बातों से, चूँकि ऊपर के अधिकारी से हमको नहीं मिलाया गया। दूसरी बातें ये भी रही कि उन्होंने बताया कि एक करोड़ सत्रह लाख बच्चे हैं, इतने ज़्यादा बच्चे का एग्ज़ाम कंडक्ट कराना अपने आप में ही एक चुनौती होती है। तो इस पर हमने अपना बात रखा कि ये मानते हैं सर, इसमें इलेक्शन भी तो इस बीच में करा लिया गया, जबकि वहाँ पर तो कितने स, कितना इनसे भी इस इस सबसे भी ज़्यादा चुनौती वाला वो काम है।
हम्म। हम्म।
तो इस पर वो हंसने भी लगे और फिर थोड़ा सा आ, अलग तरीके से हमसे बात भी किए, जो कि हमको अच्छा भी नहीं लगा।
हम्म।
इस तरीके से वो बात किए। लेकिन फिर भी जब हम उन्होंने हमने उनको ये बात समझाने का कोशिश किया कि हम ये अपनी बात आपको नहीं रख रहे हैं, ये एक करोड़ सत्रह लाख बच्चों की बातें आप तक हम पहुंचा रहे हैं, जस्ट हम आपका ये माध्यम है, हमको आप माध्यम समझ सकते हैं। तब वो थोड़ा सा स्थिर हुए, तब उन्होंने कहा कि हम ठीक है, इसका नेक्स्ट प्रोसेस हम देख रहे हैं कि मामला कहाँ तक आपके एग्ज़ाम का पहुँचा है, मेरे ख्याल से इंटरनली आपका सारा कुछ चल ही रहा है, थोड़ा इसको और फास्ट करने का प्रयास करते हैं। तो यही आश्वासन उनके तरफ से दिया गया। अब हम लोग को विचार करना है कि आगे क्या रणनीति अपनाते हैं।
अभी इंतज़ार है, थोड़ा बातचीत चल रही है, लेकिन आ, सुनने में यह भी आया था कि फिजिकल प्रोटेस्ट के संबंध में भी चर्चाएं चल रही हैं, गांधी मैदान में कुछ दूरी बनाकर वहीं पर बैठकर सभी अभ्यर्थी पढ़ाई करेंगे, ऐसा कुछ होते नजर आ रहा है क्या?
चर्चाएं तो अभी भी चल रही है इस संबंध में, लेकिन एक कोरोना बड़ा फैक्टर आ रहा है कि क्या गवर्नमेंट हमको अनुमति इसके संबंध में देगी कि नहीं देगी।
हम्म।
तो हमको लगता है कि आजकल में इस पर निर्णय हो जाएगा। अगर आम सहमति बन पाई आपस में और सरकार के द्वारा अनुमति दी गई तो हो सकता है कि फिजिकल प्रोटेस्ट आगे बढ़ जाए, और नहीं तो फिर आगे जो होना है ये सूचना जल्द ही दी जाएगी।
जब इतना देरी लगता है एक परीक्षा को कंडक्ट कराने में तो कितनी समस्याएं आपके सामने भी आती हैं और अभ्यर्थियों के सामने भी, और कौन-कौन सी ये समस्याएं हो सकती?
हमारे सामने ये समस्याएं आती है कि जैसे हम लोग कोचिंग चलाते हैं, प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट है, बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए, लेकिन एक ही बच्चे को एक ही चीज़ आप कितनी बार पढ़ाइएगा, और जवाब देने में भी बच्चों को ख़राब लगता है, बताने में भी ख़राब लगता है कि फिर दोबारा ये बैच है फिर पढ़ लो, ये बैच है पढ़ लो।
कितना पढ़ाएंगे? हम्म। हम्म।
अपने आप में बच्चों को लगता होगा ये बात, लेकिन अपने आप में बहुत बुरा लगता है कि एक ही चीज़ को ढाई साल से हम खींच रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, बच्चे भी पढ़ रहे हैं। और सबसे बड़ा उन बच्चों को देख के ख़राब लगता है जिनकी आर्थिक स्थिति निश्चित रूप से बहुत अच्छी नहीं है। बहुत मुश्किल से वो पटना में रह पाते हैं, अपने होम डिस्ट्रिक्ट में रह पाते हैं, बाहर रह के तैयारी कर पाते हैं। बहुत सारे ऐसे भी गार्जियन आते हैं कि सर हम तो दो साल से बच्चों को किसी तरीके से ठेला चला के, रिक्शा चला के बच्चों का, बच्चों को चाहते हैं कि एक नई दिशा हम प्रदान करें, अपने पेट काट करके हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन अभी तक इसका एग्ज़ाम नहीं हो पा रहा है। तो उस स्थिति में जवाब देना हम लोग के लिए बहुत कष्टकर हो जाता है।
तो ख़राब तो बिल्कुल लगता है। ख़राब तो उन बच्चों को समझिए कि क्या स्थिति रहती है जिनका लास्ट एज हो रहा है और अभी और इसके बाद एज ही नहीं उनका बचेगा, अभी तक एग्ज़ाम नहीं हो पाया है।
हम्म।
और बहुत बच्चों का मनोबल भी लगातार गिर रहा है। बहुत बच्चे तो सुसाइड तक करने की बातें करते हैं कि अब हम लोग की तरफ लगता है कि पूरा अंधेरा छा गया है जीवन में, क्या करेंगे कुछ पता नहीं चलता है।
एक ही चीज़ कितना पड़े।
तो अच्छा नहीं लगने वाली तो बहुत सारी बातें होती है। और ये सरकार का रवैया देख करके भी कि लगातार निजी क्षेत्र को बढ़ावा दिया जा रहा है, सारे रेलवे भर्ती बोर्ड को भंग किया जा रहा है, आरआरसी को भंग किया जा रहा है, तो निराशा वाली बात तो है ही।
हम्म।
और लगातार देख रहे हैं कि अगर निजीकरण को इसी तरीके से बढ़ावा दिया गया, दो चार साल के बाद लगता है कि वैकेंसी भी देखने को मिलेगी कि नहीं, और वैकेंसी इतनी कम होती चली जाएगी कि बेरोजगारी तो ऐसे ही चरम पर है, बच्चे क्या करेंगे। वही है कि समझिए कि एक तरीके से स्किल्ड लेबर तैयार करने में लगता है कि सरकार लग गई है, उसी दिशा में काम कर रही है।
हर बार जो है चुनाव निर्धारित होते हैं, पाँच साल बाद चुनाव हो जाएंगे, इस दिन के पहले हो जाने चाहिए। क्या नहीं लगता ऐसा शेड्यूल होना चाहिए परीक्षाओं को लेकर?
हमारी एक महत्वपूर्ण मांग ये भी रहेगी आगे चल करके, देखिए वो कितना सफल हो पाता है, कि आपको एसएससी की तरह रेलवे का भी कैलेंडर जारी करना चाहिए। जितना ही वैकेंसी आप दीजिए, लेकिन उसको एक रेगुलरिटी मेंटेन कीजिए और उससे भी बढ़ करके कि एक टाइम फ्रेम फिक्स कीजिए कि एक साल के अंदर में आपको ज्वाइनिंग तक का पूरा प्रोसेस करा देना है, और जो कि निश्चित रूप से होना ही चाहिए।
हम्म।
जब आप अपना डेडलाइन हर चीज़ के लिए तैयार करते हैं तो ये यूथ को इग्नोर आप क्यों कर रहे हैं?
हम्म।
हम सारे स्टूडेंट्स, हमारी यही अपील होगी कि ये तो अपना प्रोसेस है, ये चलते रहेगा, ट्विटर कैंपेन भी चलते रहेगा, अभियान भी चलते रहेगा। लेकिन हमारा भी मानना है कि दिसंबर तक, पंद्रह दिसंबर के बाद निश्चित रूप से आ, आ, इसका कुछ ना कुछ अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा और एग्ज़ाम का डेट निश्चित रूप से आपका दिया जाएगा।
हम्म।
कारण ये है कि जैसे कि टीसीएस एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कर रही है, हमारा अपना खुद का मानना है कि पंद्रह दिसंबर तक एमटीएस, एसएससी जीडी का एग्ज़ाम हो जाना है, जो कि टीसीएस के अंडर में है।
हम्म।
पंद्रह दिसंबर के बाद वो खाली हो जाएगी, तो हो सकता है कि एनटीपीसी सीबीटी वन का पहले रिजल्ट दे दे और एनटीपीसी सीबीटी टू का पहले एग्ज़ाम ले ले और उसके जस्ट बाद group d का एग्ज़ाम ले, क्योंकि एनटीपीसी सीबीटी टू में सत, सात लाख बच्चे रहेंगे, उसका एक सप्ताह में एग्जाम निकाल देंगे और उसके जस्ट बाद group d का एग्जाम ले सकता है, क्योंकि निश्चित रूप से बहुत देर हो गई है, क्योंकि जिस तरीके से अधिकारी हमको वहाँ आश्वासन दे रहे थे और अपने टेलीफोनिक भी संबंधित बोर्ड में भी बात किए थे, तो हमको एक उम्मीद लगा कि इस पर प्रोसेस फास्ट अंदर अंदर भी चल रहा है।
हम्म।
देखिए अब आगे क्या होता है। और बच्चों से हम यही अपील करना चाहेंगे कि साथ साथ आप अपना पढ़ाई भी अच्छे से आप कंटिन्यू रखिए, क्योंकि आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी प्रभावित होगी।
हम्म।
और कंपटीशन कितना ज़्यादा टफ है, एक करोड़ सत्रह लाख बच्चे हैं वहाँ पर, एक लाख तीन लाख एक एक लाख तीन हज़ार बच्चों का फाइनल सिलेक्शन होना है। और इसी तरीके से एक करोड़ प्लस बच्चे एनटीपीसी सी बी टी वन दिए हैं और उसमें भी पैंतीस हज़ार बच्चों को ही लेना है, तो कंपटीशन आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ है। इसलिए डेली एकदम पूरा दिन रात एक करके दो से तीन साल तीन महीने तक आप तैयारी करिए। उम्मीद रहेगा कि तब तक में एग्ज़ाम हो जाएगा और अच्छे से आप मेहनत करेंगे तो रिजल्ट की भी गारंटी बनी रहेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर कि आप हमारे साथ जुड़े। और railway group D exam date को लेकर चर्चाएं पहले से काफ़ी तेज हो गई हैं। ढाई साल बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम की तारीख के लिए लड़ाई लड़नी पड़ रही है अभ्यर्थियों को। अब देखना है कि इस पर आगे रेलवे क्या कुछ फैसला लेता है। फिलहाल सर और जो अन्य शिक्षक हैं, खासकर पटना के और दिल्ली के, तो उनके बीच में बातचीत जारी है कि आगे किस प्रकार से अगर एग्ज़ाम डेट नहीं आता है अभी तो आगे लड़ाई कैसे लड़नी है। एग्ज़ाम डेट को जल्द से जल्द लेना है ताकि अभ्यर्थियों का जो इंतज़ार है वो ख़त्म हो और वो अपने करियर को लेकर आगे बढ़े। आप बने रहिए live bihar भारत के साथ। तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
live bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।